प्रकति में कई ऐसी चीज़े मौझूद हैं जो हमारी सेहत के लिए काफी फायदे मंद होती हैं और उन में से एक है कई अलग-अलग प्रकार की पत्तियां जिनका सेवन करने से शरीर में मौझूद दिमारियां दूर हो सकती है ये पत्तियां हमारे शरीर को सेहत मंद बनाने में काफी हद तक मददगार साबित होती हैं पत्तियों में सबसे गुड़कारी नीम की पत्तियों को माना गया है नीम के पत्ते और शदिय गुनों से भरपूर होते हैं ये डाइबिटीज कंट्रोल करने में काफी मददगार साबित होते हैं। अगर आप हर रोज सुबह खाली पे चार से पांच नीम के पत्ते खाएं तो आपका शुगर लेविल काफी हद तक कंट्रोल हो सकता है। साथ ही इसकिन समंदी समस्याएं भी दूर हो जाएंगी। इसकिन डिसीज से राहत दिलाने में नीम के पत्ते काफी असरदार माने गए हैं। जानकारों के मताबिक डियाबिटीज के मरीज़ों को नीम के पत्ते खाने चाहिए। इससे उनका बलड शुगर कंट्रोल रहेगा और कॉम्प्लिकेशन से बचाव होगा आयरुवेट ने बताये गया है कि नीम की पत्तियों में तिक्त और कशाय नाम के रसवाय जाते हैं ये दोनों रस हमारे शरीर में पहुँच कर मधुर रस यानि ब्लट शुगर लेविल को कम कर देते हैं आयरुवेटिक डॉक्टर के अनु इबिटीज के मरीज नियमित रूप से नीम के पत्तों का सेवन कर सकते हैं शुगर से पीडित लोगों के लिए नीम के पत्तों का सेवन सुरक्षित माना जा सकता है नीम के पत्तों को कब और कैसे खाएं आप सवाल उट्टा है कि शुगर के मरीज नीम के पत्ते कब और कैस डॉक्टर्स के अनुसार चार से पांच नीम की पत्तियों को सुभा सुभा खाली पेट चबा कर खाना सबसे ज्यारा लापकारी होता है। कई तरह के तचारोगों से भी दाहत मिलती है। इसके लावा सिहत मंद लोग भी नीम की पत्ते खा सकते हैं। इससे उन्हें पहले से ज्यारा फिट होने में मदद मिलेगी, साथ ही बीमारियों का खत्रा भी कम हो जाएगा। इन पत्तों को पीस कर चूर्ण भी बनाया जा सकत है। किसे नीम के पत्ते नहीं खाने चाहिए। आयरवेदिक डॉक्टर की माने तो शारेरिक रूप से अत्यधिक कमजोर, गर्वती महिलाओं, बेस्ट प्रीनिंग कराने वाली फीमेल्स और बुजर्ग और छोटे बच्चों को नीम के पत्ते नहीं खाने चाहिए। इसके करना उनके लिए नुकसान दायक हो सकता है। हमारा ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और चानल को सब्सक्राइब जरूर करें।